कृपया ध्यान दीजिए, गाड़ी संख्या।
प्लेटफॉर्म नंबर 3 से जाने वाली गाड़ी khajuraho भोपाल mahamana express है। बिना सब्सक्राइब और बेल का बटन दबाए इस ट्रेन में यात्रा करना दंडनीय अपराध है।
कृपया ध्यान दीजिए, गाड़ी संख्या।
हमारे साथ ही और इनका नाम है आदिशंकर जी।
हरिशंकर।
और अगर आप khajuraho आते हैं तो आप इन्हें एज अ गाइड ले सकते हैं। इनकी अपनी ऑटो भी है और ये आपको पूरा khajuraho घुमाएंगे। Hello guys, this is Vaishali for the people by the people of the people. और आपने संभोग से समाधि तक की यात्रा तो कर ही ली होगी हमारे khajuraho के व्लॉग से। तो अब हम चलते हैं इंडियन रेलवेज़ की यात्रा करने के लिए इंडियन रेल से। मेरे थंबनेल पे लिखा हुआ है train to Khajuraho. वेल, मैं विदिशा से khajuraho आई थी, इसलिए मैंने एंड टू एंड व्लॉग नहीं बनाया। मेरा दिल था कि मैं khajuraho जाने तक की यात्रा आपको दिखाऊं, लेकिन मैं आपको कंप्लीट यात्रा दिखाना चाहती हूं किसी भी ट्रेन की, इसलिए मैंने अगेन ये ट्रेन पकड़ी है। नंबर अंदर जाके बताऊंगी, लेकिन ये ट्रेन चलती है khajuraho से लेकर भोपाल तक के लिए। और क्या आपको पता है कि khajuraho स्टेशन बहुत पुराना नहीं है, ये 2008 में बना था। ओके दोस्तों, तो khajuraho पड़ता है नॉर्दर्न सेंट्रल रेलवे में और हम khajuraho नॉर्दर्न सेंट्रल रेलवे से जा रहे हैं वेस्टर्न सेंट्रल रेलवे भोपाल में। और यहाँ पे काफ़ी टूरिस्ट आते हैं, अधिकतर फॉरेन टूरिस्ट दिखाई देते हैं, लेकिन अब इंडियन टूरिस्ट भी आना शुरू हो गए हैं। तो मैंने आपको कहा कि train to khajuraho, तो पहले मैं आपको दोनों तरफ के ट्रेन के रूट्स के बारे में बता दूंगी। तो हमें अगर भोपाल से khajuraho आना है तो हमें 22163 ये ट्रेन नंबर पकड़ना है और इसका नाम है khajuraho mahamana superfast express. और वो कुल 367 किलोमीटर्स का रास्ता तय करेगी और उसका टाइम है सुबह 6:50 को भोपाल से निकलती है और khajuraho पहुंचती है 1:30 बजे दोपहर में। और ये जो है कुल 10 स्टेशन कवर करेगी भोपाल से लेके khajuraho तक और बीच में 8 हॉल्ट लेगी। अब मैं बात करती हूँ इस पर्पल ट्रेन महामना की, जिसमें अभी मैं सवार होने वाली हूँ khajuraho से लेकर भोपाल तक के लिए। तो इस ट्रेन का नंबर है 22164 और ऑब्वियस है कि ये 367 किलोमीटर्स का रास्ता तय करेगी और कुल 10 स्टेशन कवर करेगी khajuraho से लेकर भोपाल तक के लिए। ये व्लॉग थोड़ा सा डिफरेंट होगा क्योंकि मैं आपको दोनों तरफ के रूट के बारे में बता रही हूँ। Such a nice girl I am. <laughs> Of course, because this is Vaishali for the people, by the people, of the people. और इस ट्रेन का सफ़र भी हमारा मज़ेदार रहेगा। वैसे अभी मैं AC chair car में हूँ, वैसे इसमें नॉन AC chair car भी है आगे। उफ, मैं तो टाइम बताना भूल ही गई आपको। तो ये ट्रेन अभी चलने वाली है 4:15 शाम को और पहुँचेगी भोपाल रात के 10:55 को। तो चलते हैं, इस सफ़र का मज़ा लेते हैं।
वैसे मैं कोशिश करूंगी कि आपको ये व्लॉग में थोड़ा आनंद आए।
I was knocked down, heard the countdown through the haze, in the face of defeat, yeah.
Hello, ये तो हमारी ट्रेन चल दी है,
10360।
Mahamana express.
I was ruled out with no bailout.
Mahamana express में एसी चेयर कार की कीमत है 630 रुपये और सेकंड चेयर कार की कीमत है 175 रुपये।
Just like I was spellbound, all the odds were against me.
दिन ज़्यादा नहीं थे लेकिन बहुत मज़ा आया मुझे khajuraho में।
इसमें देख लीजिए,
मूर्तियों को देख देख करके ऐसा लग रहा था कि बस यहीं रुक जाऊं और इतने फोटोग्राफ्स खींचूं।
इन दोनों में करवाया जाता है।
वाह, मेरा सफ़र बहुत मज़ेदार रहा khajuraho में। मैं फिर आना चाहूँगी क्योंकि मुझे ऐसे लगता है कि मैंने 2 दिन में ज़्यादा कवर नहीं किया है। वैसे दोस्तों, अपनी mahamana superfast express में कुल 14 रैक्स हैं इंजन को मिला करके। आगे और पीछे जनरल कोच भी हैं, एक आगे एक पीछे, और बीच में D1 से लेके D9 तक सेकंड चेयर कार है। और हम अभी विराजे हुए हैं AC chair car में। और हमारे यहाँ सीट्स कुल मिलाकर के है 73, 2 उधर 3 इधर। और सेकंड चेयर कार में कुल 6 सीट्स होती हैं एक रो में, 3 उधर 3 इधर। ओके दोस्तों, मैंने ये तो किया है लेकिन खाना इस बोगी में नहीं आएगा। हाँ, तो इसीलिए खाना लेकर चढ़ो या कोई प्लेटफॉर्म आएगा तो कुछ ना कुछ ले ही लो, बिस्किट विस्किट, वरना भूखे मर जाओगे।
No, I'm about to explode.
Yes दोस्तों, आप यहाँ देख सकते हो कि लेग स्पेस काफ़ी है। मैं आराम से पैर रख सकती हूँ और मैं अपने आप को स्लैंट कर सकती हूँ पीछे। काफ़ी स्पेस है। सामान हो यहाँ पे रख सकते हैं आप, और आपका फोन भी यहाँ पर रख सकते हैं।
So I've been told that I should fold and give in. I can't win.
चलिए अब टॉयलेट देखा जाए कैसा है। वैसे ये ट्रेन काफ़ी नई है, इसमें रैक्स काफ़ी नए लगे हुए हैं और इसका बेसिन भी काफ़ी क्यूट है। तो ये इंडियन स्टाइल है। ओह, यहाँ पर एग्जॉस्ट भी है, ये बढ़िया बात है। और आईना है श्रृंगार के लिए। हाय गाइस, अगेन यहाँ छोटा सा वॉश बेसिन है, ऐसे खोलिए और फिर बाहर निकलिए। ये है वेस्टर्न स्टाइल।
Wow, nice. Again यहाँ पे है, अगेन यहाँ पे हम हैं। हाय, यहाँ पे भी वॉश बेसिन है, एग्जॉस्ट यहाँ पे भी दिया गया। यहाँ पे हमें दिख रहा है बेबी के लिए, मम्मीज के लिए भी नो टेंशन। सीट के ऊपर अपने बच्चों को क्लीन अप करने की कोई ज़रूरत नहीं है, आप टॉयलेट में आके कर सकते हो। छतरपुर हम आ चुके हैं, आ चुके हैं, आ चुके हैं, आ चुके हैं। This is Chhatarpur. Wow, अच्छा लग रहा है छतरपुर। क्या आपको पता है कि छतरपुर जो है वो बुंदेल के राजा छत्रसाल के नाम पर रखा गया हुआ है और छतरपुर जो है उसकी स्थापना जो है हुई थी 1785 में। जी, तो हर जगह में कुछ खासियत होती है और वैसे ही छतरपुर में भी है। आप यहाँ का पन्ना नेशनल पार्क देख सकते हैं अगर आप छतरपुर में आते हैं तो। ट्रेन चल देगी, करीब 4 मिनट रुकती है यहाँ पर। अक्सर आज जब भोपाल से लोग चढ़ते हैं तो मैंने देखा था लास्ट टाइम जब मैं आई थी khajuraho तो मैंने देखा था कि मोस्टली लोग यहाँ पर उतर जाते हैं। khajuraho तक वही लोग जाते हैं जो khajuraho देखना चाहते हैं या कोई khajuraho के हों। khajuraho से लेकर छतरपुर 32 किलोमीटर का रास्ता तय करता है। वो लोग अपनी सीट के लिए बेकरार हैं। ट्रेन का तो यही होता है, भागम दौड़ी भागम दौड़ी। अगर आप लेट पहुँचे हैं तो आपको आपकी सीट तक पहुँचना मतलब, देखा आपने, यही है हमारे भारत की संस्कृति। और मेरी ट्रेन चलने वाली है तो बाय बाय बाय। दोस्तों, तो 4:48 को ये ट्रेन आती है छतरपुर और निकल चुकी है 4:53 को। ओके दोस्तों, तो हम लोग आ पहुँचे हैं खड़गापुर और ये जो है करीबन 30 मिनट लेट है। उप्स, फॉग आ चुका है, फॉग आ चुका है। और करीबन 78 किलोमीटर का रास्ता हमने तय किया है। यहाँ पे ज़्यादा रुकने वाली नहीं है, एक ही मिनट रुकने वाली है। हॉर्न भी बज चुका है। दोस्तों याद रखिए, चलती ट्रेन में नहीं चढ़ना चाहिए because आप जानते हैं।
ट्रैक ये नए ट्रैक पर चल रही है, शायद इसी वजह से ये थोड़ी सी स्लो है। और वैसे ये 110 की स्पीड से चल सकती है मैक्सिमम, और 55 की स्पीड इसकी एवरेज है। वैसे दोस्तों, एसी चेयर कार की बोगी जो है वो कम्प्लीटली सेपरेट होती है और इसीलिए देखिए बंद है। अब मैं इसे खोलूंगी। अच्छा दोस्तों, तो ये है सेकंड चेयर कार। यहाँ एसी नहीं है लेकिन यहाँ खुली हवा है, खुले दरवाजे हैं। यहाँ की सीट भी जो है गद्देदार है, स्पेस भी यहाँ पे काफ़ी है। यहाँ पे का कहाँ गया? नहीं है, नहीं निकाल दिया। तो हम सेकंड चेयर कार का टॉयलेट भी देख लेते हैं, उसकी रेकी कर लेते हैं कि उसमें और एसी चेयर कार के टॉयलेट में क्या अंतर है। यहाँ का बेसिन कुछ ऐसा है, रखने के लिए कुछ ऐसी जगह है और बहुत बड़ा आईना है। यहाँ पे वेंटिलेशन है, फैन है। ओके, तो ये था सेकंड चेयर कार। 3 सीट्स इस तरफ और 3 सीट्स इस तरफ। वैसे सारे के सारे जो हैं उसके इनकी हालत कुछ ख़राब हो चुकी है। वर्स्ट थिंग ये है कि इसमें पैसेंजर्स की गलती है, क्योंकि पैसेंजर्स जब बैठते हैं तो वो ये नहीं समझते हैं कि उन्हीं के पैसों से बनाई गई सारी सीटें हैं, सारा इंफ्रास्ट्रक्चर है। तो अगर आप नहीं ध्यान रखेंगे तो और कौन ध्यान रखेगा? चोरी करके ले गए हैं। चलिए तो हम चलते हैं अपने ट्रैक में। ये आ गए हम अपने एसी चेयर में, लेकिन क्योंकि मैंने इसको ऊपर किया था तो मुझे इसको नीचे की तरफ चाहिए। इन्होंने एक नींद निकाली है।
छोटी सी।
सोचिए दोस्तों, इसका इनॉग्रल रन जो है हुआ था 2017 में, और इसकी हालत जो है, जो मैंने देखी सेकेंड चेयर कार में, वो बहुत ख़राब है। ऐसा होना नहीं चाहिए। ये पैसेंजर्स की गलती है या चोरी करने वालों की। ओके दोस्तों, तो हम लोग 114 किलोमीटर का रास्ता तय करके पहुंच गए टीकमगढ़। वहाँ से मैं देख रही हूँ काफ़ी सारे लोग चढ़ रहे हैं जनरल में। It is sad, general bogie का हाल बहुत बुरा है। कम पैसे में जाना है तो ऑब्वियस है आपको जनरल में जाना होगा। अगर आपकी कंफर्म टिकट नहीं हुई है तब भी आपने जनरल में जाना होगा। वाह, यहाँ से नज़ारा बहुत खूबसूरत। ओके दोस्तों, तो हम लोग पहुँच चुके हैं ललितपुर, और ललितपुर में यूनिक बात ये है कि यहाँ पर 7 डैम्स हैं एंड इसे माना जाता है सिटी ऑफ डैम्स। 2 मेकिंग में है, मतलब कुल मिला के 9 डैम्स हो जाएंगे। उसके फोटोग्राफ्स मैंने देखे, बहुत ही खूबसूरत डैम्स हैं। लेकिन ये स्टेशन मुझे दिख रहा है कि काफ़ी बड़ा है कंपेयर टू इसके पहले के जितने भी स्टेशंस हम लोगों ने देखे, even for that matters Chhatarpur भी।
बढ़िया।
हम लोग पहुंच चुके हैं बीना जंक्शन और यहाँ पर भी करीबन 2 मिनट रुकने वाली है। वैसे ये जंक्शन है तो ये काफ़ी बड़ा स्टेशन है, दिखाई दे रहा है। थोड़ा सा इधर उधर कर लेते हैं, ज़्यादा देर तो रुकने नहीं वाली है स्टिल।
पर आ चुकी है। पश्चिम मंडी बीना स्टेशन सभी यात्रियों का स्वागत करता है।
तो हम लोग पहुंच चुके हैं मंडी बमोरा और हम टाइम पर हैं। वैसे अभी तक में हम लोगों ने 246 किलोमीटर का रास्ता तय कर लिया है khajuraho से लेकर के मंडी बमोरा तक। एक चीज़ का ध्यान रखना, अगर आप khajuraho से भोपाल की तरफ अगर जा रहे हैं, क्योंकि आप 11 बजे पहुंचने वाले हैं, और दूसरी बात ये कि आपको स्टेशंस पर ज़्यादा कुछ मिलने नहीं वाला है, तो आप खाना khajuraho से ही पैक कर लीजिएगा। और मेरी ट्रेन चल दी, क्योंकि कुछ खाना नहीं मिल रहा है। God damn it. AC chair car में इतना बोरिंग हो गया कि मैं आ गई सेकंड चेयर कार पर। बड़ी भूख लगी है लेकिन खाने के लिए कुछ भी नहीं है, टाइम पास भी नहीं। आपको बता दूँ कितने बोरिंग लोग हैं एसी चेयर कार में। लेकिन सेकंड चेयर में आहा लोग बातें कर रहे थे एक दूसरे के साथ, यही मुझे उसमें ज़्यादा मज़ा आता है। लेकिन क्योंकि ट्रेन का सफ़र, ओ वाह, वो बोलते हैं ना बच्चे मन के सच्चे, तो यहाँ पे एक बच्ची है जो मेरे साथ खेलना चाह रही है, चलो उसी के साथ खेल करके टाइम पास करती हूँ।
कुछ नहीं है जरूरत।
तो हम लोगों ने 274 किलोमीटर का सफ़र कर लिया है भोपाल की तरफ और हम पहुंच चुके हैं गंज बसोड़ा। वैसे 13 मिनट्स लेट है, मेकअप कर लिया था इसने इसके पहले मंडी पर। मैं खा थोड़ी जाऊंगी तुमको, मैं तुम्हारा लॉलीपॉप ले लूंगी इसलिए। और एक है तुम्हारे पास, ये ले लूं?
फिर पूरी खानी पड़ेगी।
हाँ, अरे भाई इतना सन्नाटा क्यों है भाई? रात के समय में यही एक प्रॉब्लम होता है कि हमें कुछ भी नहीं दिखाई देता जो बाहर हो रहा है, सिर्फ स्टेशन पर कुछ अगर चहल पहल है तो ही। लॉलीपॉप से मुझे याद आया कि मुझे भूख लगी है, लेकिन आपको ये बता दूं कि पीयूष गोयल जी ने अभी अनाउंसमेंट किया है कि वो वॉलंटियर्स भेज रहे हैं ट्रेन में, स्टेशन पर पैसेंजर्स को ये ताकीद कर रहे हैं कि आपको बिल लेना है अगर आप कहीं भी कोई भी केटरिंग का खाना लेते हैं तो, चाहे स्टेशन पर लेते हैं या चाहे ट्रेन में लेते हैं तो। और एक बात कि अगर आपको बिल देने से कोई इनकार कर दे तो खाना फ्री फ्री फ्री। इतना पैसा लोग स्पेंड करते हैं ट्रेन में आने जाने के लिए, तो उनको वैसी सुविधा मिलनी चाहिए। सुविधा के साथ सेफ्टी मिलनी चाहिए, सेफ्टी के साथ फैसिलिटीज़ भी मिलनी चाहिए और उसके साथ इंफ्रास्ट्रक्चर भी मिलना चाहिए। I hope कि हमारी इंडियन रेलवे इस प्रेजेंट गवर्नमेंट से कुछ अच्छा काम करे, नहीं तो पब्लिक तो है ही, ये पब्लिक है, ये सब जानती है, पब्लिक है। ओके दोस्तों, तो हम लोग पहुंच चुके हैं विदिशा। और विदिशा की खासियत यह है कि यहाँ से आप उदयगिरी जा सकते हैं और दूसरा गिरासपुर। ओके दोस्तों, तो आप विदिशा से सांची भी जा सकते हैं। 9 किलोमीटर का रास्ता आपको तय करना होगा ट्रेन से और यूँ पहुँच जाएंगे। आप मेरा सांची का व्लॉग भी देखोगे या देख चुके होगे, मुझे नहीं पता है। और एक बात कि अगर आप ट्रेन से जा रहे हैं तो आप स्तूपा को ट्रेन से ही व्यू कर सकते हैं सांची आने से पहले, और वो UNESCO certified world heritage site भी है और one of the oldest Buddhist stupa भी है। ओके गाइस, तो हम लोग भोपाल आ चुके हैं। अभी भीड़ नीचे उतर रही है। राइट टाइम पर ट्रेन आ गई यहाँ पर 10:55 को और 367 किलोमीटर्स का रास्ता हमने khajuraho से भोपाल तक तय कर लिया। तो 22164 की जर्नी बेहतरीन रही, पर खाना कुछ नहीं मिला। तो अगर आप लोगों को इस ट्रेन में आना है तो khajuraho से आप खाना पैक करवा लीजिए, क्योंकि यहाँ पे 11 बजे आप पहुँचोगे, भूख बहुत लग जाएगी। अभी मुझे होटल में चेक इन भी करना है और होटल में खाना मिलने वाला नहीं है। मैंने कॉल कर लिया था, उन्होंने कहा 10:30 बजे रेस्टोरेंट बंद हो जाती है होटल की, तो मुझे बाहर से खाना लेकर के जाना पड़ेगा। Anyways, so from here I am closing this vlog. This is Vaishali for the people, by the people, of the people. और I hope कि ये व्लॉग आपको अच्छा लगा होगा। तो Train to Khajuraho यहाँ पर एंड हुआ। लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट कीजिए, ट्विटर और इंस्टाग्राम पर बने रहिए और www.xtremeroads.com पर हमारा साथ देते रहिए। तब दोस्तों सिटी ऑफ लेक में आपका स्वागत है भोपाल में।